नमस्कार प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी अपने घरों में सुरक्षित होंगे और आप सभी की पढ़ाई बहुत अच्छे से चल रही होगी। प्रिय बच्चों, क्या आप जानते हैं कि अगर हमारे समाज में कोई वारदात हो जाती है या कोई घटना घट जाती है तो ऐसी स्थिति में हम सबसे पहले किसे सूचित करते हैं? आपने अक्सर टेलीविज़न पर फ़िल्मों में और नाटकों में देखा होगा कि ऐसी स्थिति आने पर सबसे पहले पुलिस को सूचित किया जाता है। और कहीं ना कहीं हमारे मन में ये धारणा भी बन जाती है कि पुलिस जो है वो दोषी को पकड़ती है और दोषी को सज़ा देती है। और हम ये भी मान लेते हैं कि किसी व्यक्ति को दोषी साबित करना भी पुलिस का काम है। लेकिन प्यारे बच्चों, किसी व्यक्ति को पकड़ना उस घटना से जो संबंध रखता है, ये पुलिस का कार्य है और उसको दोषी साबित करना ये पुलिस का कार्य नहीं है। आपने आठवीं कक्षा में एक अध्याय पढ़ा न्यायालय, जिसमें आपने जाना कि न्यायालय क्या होता है। आज हम कक्षा आठ की पाठ्यपुस्तक सामाजिक और राजनीति जीवन भाग तीन का अध्याय हमारी आपराधिक न्याय प्रणाली पढ़ेंगे और जानेंगे कि किसी भी वारदात में अगर कोई व्यक्ति दोषी पाया जाता है तो ये दोषी करार देना उस व्यक्ति को किसका काम है। हम ये भी जानेंगे कि जब कोई वारदात घट जाती है तो वहाँ से लेकर न्याय प्रक्रिया जो है वो किस तरह से चलती है और किस तरह से जो वारदात देने वाला व्यक्ति है उसको जो है सजा दी जाती है और जो व्यक्ति वारदात में शामिल नहीं होता उसे किस तरह से बाइज्जत बरी किया जाता है। इस सारी आपराधिक न्याय प्रणाली को शुरू करने से पहले आइए एक कहानी समझते हैं। कहानी के माध्यम से हम इसे और अच्छे से समझ पाएँगे। तो आइए शुरू करते हैं कहानी। प्यारे बच्चों, ये कहानी है मुंबई शहर की। इस कहानी में श्रीमती शिंदे और उनके पति और जो तीसरी इस कहानी में शामिल औरत हैं, उनका नाम है शांति हेम्ब्राम, जो इस दंपत्ति के घर में पिछले तीन साल से नौकरानी का काम कर रही हैं। एक दिन श्रीमती शिंदे पार्टी में जाने के लिए तैयार हो रही होती हैं और अचानक उन्हें लगता है कि उनकी जो सोने की जंजीर थी वो नहीं मिल रही, क्योंकि घर में इन दोनों के अलावा सिर्फ काम वाली बाई है तो शक उसी पर जाता है। शांति, क्या तुम अब चोरी भी करने लगी हो और वो भी सोने का हार? अपना बक्सा लाओ, मैं अभी तलाशी लूंगी। हमने पुलिस को बुला लिया है, अगर तुमने हार लिया है तो अभी लौटा दो। बेचारी काम वाली बाई बार बार कहती है, नहीं मैडम, हमने चोरी नहीं की। इसके बाद श्रीमती शिंदे के जो पति हैं वो शांति के कमरे में जाकर उसके बक्से की तलाशी लेते हैं और क्या देखते हैं, उसके लिफाफे में दस हजार रुपए। वह शांति पर चिल्लाने लगते हैं और उन्हें यकीन हो जाता है कि शांति ने हार बेच दिया है और ये दस हजार रुपए उसी हार से प्राप्त रकम है। लेकिन शांति हेम्ब्राम का कहना कुछ और है। वो कहती है, साहब, मेरे भाई और मैं पिछले साल भर से पैसे जमा कर रहे हैं। हम गांव लौटकर एक बैल खरीदना चाहते हैं। मैडम, मैं बेगुनाह हूँ। लेकिन शांति की बात वो दोनों नहीं सुनते और मिस्टर शिंदे थाने में पहुंच जाते हैं और जाकर एफआईआर लिखवाते हैं और क्या कहते हैं कि हमारे घर की नौकरानी शांति ने मेरी पत्नी का हार चुरा लिया है। शिंदे साहब के कहने पर सब इंस्पेक्टर राव, यानी जिस थाने में एफआईआर लिखवाई जाती है वहाँ का सब इंस्पेक्टर राव एफआईआर दर्ज करता है। शिंदे साहब सब इंस्पेक्टर राव के साथ घर आते हैं और वो दस हजार रुपये सील करके अपने साथ ले जाते हैं और साथ में शांति को भी ले जाते हैं। लेकिन बेचारी शांति बार-बार कहती है कि मैंने हार नहीं चुराया, ये जो पैसे हैं वो मेरी मेहनत की कमाई है। कुछ देर बाद शांति का भाई सुशील आता है और सब इंस्पेक्टर राव से विनती करता है कि वह शांति को छोड़ दे और कहता है कि उसने हार नहीं चुराया। तो सब इंस्पेक्टर राव क्या कहते हैं कि तुम पहले जाकर अदालत से जमानत का आदेश लेकर आओ।
लेकिन सुशील कहता है कि मैं वकील की फीस कहाँ से लाऊंगा, उसके लिए कौन जमानती बनेगा, हमारे पास जो पैसा था वो तो सारा आपने जब्त कर लिया है। सब इंस्पेक्टर राव सुशील को दो दिन तक हवालात में रखता है। उसे सब इंस्पेक्टर राव और कई कांस्टेबल पीटते हैं और गालियां भी देते हैं और वे उस पर दबाव भी बनाते हैं कि वे अपना इल्ज़ाम कबूल कर लें। बेचारी शांति जेल में सोचती है कि मेरा क्या होगा, मैंने तो कुछ गलत भी नहीं किया, सिर्फ शक की वजह से मैं इन सलाखों के पीछे आ गई हूँ। और इसके बाद उसे मिलती है अधिवक्ता कमला रॉय, जो कहती है कि मैं तुम्हारा मुकदमा लड़ूंगी। वो उसे यह भी बताती है कि ये मेरे मुकदमे के कागज हैं, मेरे मालिकों ने हार चुराने का झूठा आरोप मुझ पर लगाया है। उन्हें शांति के बक्से में जो दस हजार रुपये मिले थे उनके बारे में भी अधिवक्ता कमला राय उनसे पूछती है, लेकिन शांति फिर वही बात बताती है कि ये पैसे उसके अपने हैं और बैल खरीदने के लिए उसने इकट्ठे किए हुए थे। अदालत में जिरह चलती है और शांति हेम्ब्राम बार-बार कहती है कि मैं निर्दोष हूँ। इसके बाद अधिवक्ता जो कमला राय हैं वो श्रीमती शिंदे से जिरह करती हैं, क्योंकि श्रीमती शिंदे ही वो व्यक्ति हैं जो जिन्हें ये शक है कि हार जो है वो शांति हेम्ब्राम ने चुराया है। तो फिर जो अधिवक्ता हैं वो उससे पूछती हैं कि आपने क्या देखा है शांति को चोरी करते हुए, उसे हार चुराते हुए? क्या आप इस बात की तसल्ली रखती हैं कि ये जो हार है ये उसी ने चुराया है? तो वह बताती है कि मैंने सोने के हार को दराज में रखा था और क्योंकि मेरे कमरे में शांति के अलावा और कोई नहीं आता जाता, केवल हमारे परिवार के सदस्य ही आते जाते हैं, तो हार उसी ने चुराया है और क्योंकि हमने उसकी संदूक की तलाशी ली है उसमें से भी दस हजार रुपये मिले हैं। तो प्रिय बच्चों, देखा आपने किस तरह से शक के बिना पर शांति हेम्ब्राम को इस वारदात में शामिल होना पड़ा और किस तरीके से वो बेचारी सलाखों के पीछे चली गई।
अब जब यह मुकदमा चल रहा होता है तो उसी दौरान एक और मुकदमा उस पुलिस स्टेशन में चलता है, जिसमें कुछ युवा लड़कों को एक गिरोह के तौर पर पकड़ा जाता है जो चोरी की वारदातों में शामिल हैं। और इस बात का पता अधिवक्ता कमला रॉय को लगता है। इस गिरोह से जब सामान जब्त किया जाता है तो उसमें वो हार भी मिलता है जो गुम हुआ था। इंस्पेक्टर शर्मा, क्या आप हमें दिखा सकते हैं कि क्या आपने जो सामान बरामद किया है उसमें जो वो हार है वो श्रीमती शिंदे का है? हार पुलिस स्टेशन से श्रीमती शिंदे को दिखाया जाता है और श्रीमती शिंदे पहचान लेती हैं कि वाकई में ही ये हार उनका है। और पुलिस इंस्पेक्टर बताता है कि ये हार कुछ लड़कों के गिरोह ने चुराया है जो चोरी की वारदातों में शामिल है। अंततः पता चलता है कि श्रीमती शिंदे का अपना बेटा भी उन गिरोह के सदस्यों में शामिल था जो सदस्य उस गिरोह से संबंध रखते थे। इसके पश्चात शांति को उस चोरी के इल्ज़ाम से बरी कर दिया जाता है और पुलिस ने जो दस हज़ार रुपये उसके पास से बरामद किए थे वो पैसे भी उसे लौटा दिए जाते हैं। प्यारे बच्चों, देखा आपने किस तरीके से एक काम वाली बाई जिसके पास पैसे नहीं थे उसे केवल शक की बिना पर गिरफ्तार कर लिया गया और उसे किस तरह से मानसिक रूप से प्रताड़ित किया गया। यहाँ तक कि उसके भाई को तो जो सब इंस्पेक्टर राव थे उन्होंने शारीरिक रूप से भी प्रताड़ित किया। तो प्यारे बच्चों, इस सारी कहानी से आप सबसे पहले क्या समझ पाए? सबसे पहले हमने देखा कि अपराध की जांच करने में पुलिस की क्या भूमिका होती है। पुलिस का एक महत्वपूर्ण काम होता है किसी अपराध के बारे में मिली शिकायत की जांच करना, जांच के लिए गवाहों के बयान दर्ज करना और सबसे अहम कार्य सबूत इकट्ठे करना। इस जांच के आधार पर पुलिस अपनी राय बनाती है।
अगर पुलिस को ऐसा लगता है कि सबूतों से आरोपी का दोष साबित होता दिखाई दे रहा है तो पुलिस अदालत में आरोप पत्र यानी चार्जशीट दाखिल करती है। जैसा कि इस अध्याय की शुरुआत में कहा गया था कि यह तय करना पुलिस का काम नहीं है कि कोई व्यक्ति दोषी है या नहीं। यह कार्य किसका है? यह कार्य न्यायाधीश का है। प्रिय बच्चों, अब हम देखेंगे कि संविधान के अनुच्छेद 22 और फौजदारी कानून में प्रत्येक गिरफ्तार व्यक्ति को कुछ मौलिक अधिकार प्रदान किए गए हैं। प्यारे बच्चों, यहाँ मैं आपको ये स्पष्ट कर दूं कि अगर पुलिस किसी व्यक्ति को गिरफ्तार कर रही है, चाहे किसी भी घटना में कर रही है, तो जिस व्यक्ति को गिरफ्तार किया जा रहा है, स्वतंत्र भारत का नागरिक होने के नाते उसके भी कुछ अधिकार हैं। जैसे गिरफ्तारी के समय उसे यह जानने का अधिकार है कि गिरफ्तारी किस कारण से की जा रही है। गिरफ्तारी के 24 घंटों के भीतर मजिस्ट्रेट के सामने पेश होने का अधिकार है। गिरफ्तारी के दौरान या हिरासत में किसी भी तरह के दुर्व्यवहार या याचना से बचने का अधिकार भी उक्त व्यक्ति को होता है। पुलिस हिरासत में दिए गए इकबालिया बयान को आरोपी के खिलाफ सबूत के तौर पर इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। प्रिय बच्चों, ये बात थोड़ा और अधिक स्पष्ट कर दूं कि जिस व्यक्ति पर आरोप लगा है उस व्यक्ति का जो इकबालिया बयान है, उस बयान को कभी भी पुलिस सबूत के तौर पर इस्तेमाल नहीं कर सकती। सबसे अहम बात और सबसे मुख्य बात जो आप लोगों को अच्छे से समझ लेनी चाहिए वो है 15 साल से कम उम्र के बच्चों और किसी भी महिला को केवल सवाल पूछने के लिए थाने में नहीं बुलाया जा सकता। और इसके साथ-साथ यदि किसी महिला को गिरफ्तार करना हो तो मौकाए वारदात पर किसी महिला पुलिसकर्मी का वहां होना बेहद ज़रूरी है। यानी कि किसी महिला आरोपी को कोई पुलिसकर्मी जो पुरुष हो वह गिरफ्तार नहीं कर सकता। तो प्रिय बच्चों, आपने देखा कि किस तरह के अधिकार आरोपी व्यक्ति को मिले हुए हैं भारतीय संविधान की तरफ से। आइए अब थोड़ा समझते हैं एफआईआर के बारे में। जब ये कहानी हमने शुरू की थी तब हमने देखा था कि मिस्टर शिंदे इस केस के लिए एफआईआर कराते हैं। एफआईआर है क्या, आइए जानते हैं। पुलिस एफआईआर दर्ज होने के बाद किसी अपराध की पड़ताल शुरू कर सकती है। कानून के मुताबिक किसी संज्ञेय अपराध की सूचना मिलने पर थाने के प्रभारी अधिकारी को फौरन एफआईआर दर्ज करनी होती है। पुलिस को यह सूचना मौखिक या लिखित किसी भी रूप में मिल सकती है। एफआईआर में आमतौर पर वारदात की तारीख, समय और स्थान का उल्लेख किया जाता है। शिकायत करने वाले व्यक्ति को पुलिस से एफआईआर की एक नकल यानी जिरॉक्स कॉपी मुफ्त पाने का भी कानूनी अधिकार होता है। प्रिय बच्चों, यहाँ आपको मैं ये स्पष्ट कर दूं कि अनुच्छेद 22 यानी संविधान का जो अनुच्छेद 22 है वो भारत के प्रत्येक नागरिक को एक वकील के जरिए अपना बचाव करने का मौलिक अधिकार प्रदान करता है। और इसके साथ अनुच्छेद उनतालीस ए भारतीय संविधान में यह अनुच्छेद ऐसे लोगों को वकील मुहैया कराने की जिम्मेदारी सरकार को सौंपता है जो गरीब या किसी अन्य वजह से वकील नहीं रख सकते। जो कहानी आपने सुनी, इस कहानी में भी कमला रॉय एक सरकारी वकील हैं। सरकारी वकील क्या होता है, आइए समझते हैं। सरकारी वकील किसी भी आपराधिक उल्लंघन को न केवल पीड़ित व्यक्ति बल्कि जनता के विरुद्ध समझा जाता है। इसलिए ऐसे मामलों में पीड़ित व्यक्ति की ओर से सरकारी वकील केस लड़ता है। आइए अब देखते हैं कि सरकारी वकील की क्या भूमिका होती है। अदालत में सरकारी वकील राज्य का पक्ष प्रस्तुत करता है। सरकारी वकील की भूमिका तब आरंभ होती है जब पुलिस जांच पूरी करके अदालत में आरोप पत्र प्रस्तुत कर देती है। सरकारी वकील की पुलिस जांच में कोई भूमिका नहीं होती, उसे राज्य की ओर से अभियोजन प्रस्तुत करना होता है।
न्यायालय के पदाधिकारी के रूप में उसकी जिम्मेवारी है कि वह निष्पक्ष रूप से अपना काम करे और अदालत के सामने सारे ठोस तथ्य, गवाह और सबूत पेश करे, तभी अदालत सही निर्णय दे सकती है। प्यारे बच्चों, शांति हेम्ब्राम के केस में आपने देखा कि किस तरह से अंततः न्यायाधीश शांति हेम्ब्राम को बरी कर देते हैं। यानी सारी प्रक्रिया की जो दारोमदार है वो किस पर निर्भर करता है? न्यायाधीश पर, कि वह किस तरीके से फैसला लेता है। तो हमारा अगला उपविषय है न्यायाधीश की क्या भूमिका होती है। न्यायाधीश की वही हैसियत होती है जो खेलों में एम्पायर की होती है। वे निष्पक्ष भाव से और खुली अदालत में मुकदमे का संचालन करते हैं। न्यायाधीश सारे गवाहों के बयान सुनते हैं और अभियोजन पक्ष और बचाव पक्ष की तरफ से पेश किए गए सबूतों की जांच करते हैं। किसी केस में या किसी वारदात में किसी भी व्यक्ति को न्याय मिलना न्यायाधीश की भूमिका पर निर्भर करता है। तो आइए देखते हैं कि कौन-कौन से कार्य हैं जो न्यायाधीश के होते हैं। अपने सामने पेश किए गए बयानों व सबूतों के आधार पर कानून के अनुसार न्यायाधीश तय करता है कि जिस व्यक्ति पर आरोप लगा है वह वास्तव में दोषी है या नहीं। यदि आरोपी दोषी पाया जाता है तो न्यायाधीश उसे सजा सुनाते हैं। वे कानून में दिए गए प्रावधानों के हिसाब से दोषी व्यक्ति को जेल भेज सकते हैं या उस पर जुर्माना लगा सकते हैं, या फिर ये दोनों चीज़ें एक साथ भी हो सकती हैं। प्यारे बच्चों, जो न्यायाधीश होता है वह हमेशा निष्पक्ष रहकर अपनी कार्रवाई करता है। अगर बात निष्पक्ष सुनवाई की हो तो इसमें कौन-कौन से तत्व शामिल हैं, यानी किसी केस की निष्पक्ष सुनवाई के लिए किन कारणों का, किन तत्वों का होना ज़रूरी है। सबसे पहला है मुकदमे की सुनवाई खुली अदालत में होनी चाहिए। दूसरा, मुकदमे की सुनवाई आरोपी व्यक्ति की उपस्थिति में होनी चाहिए।
जब तक आरोपी व्यक्ति का अपराध सिद्ध नहीं हो जाता, तब तक उसे अपराधी नहीं माना जाना चाहिए। बचाव पक्ष के वकील को सभी गवाहों से सवाल पूछने और बहस करने का अधिकार होना चाहिए। और सबसे प्रमुख, आरोपी को अपना बचाव करने का अधिकार होना चाहिए। यदि आरोपी व्यक्ति गरीब या किसी अन्य कारण से अपना वकील नहीं कर सकता तो सरकार का यह कर्तव्य है कि वह अपने खर्च पर उसे वकील उपलब्ध करवाए। और प्रिय बच्चों, आपने इस सारी घटना से, इस सारी कहानी से ये भी देखा कि भारत की जो आपराधिक न्याय प्रणाली है, उसमें ये सभी बिंदु शामिल हैं। शायद इसीलिए कहा जाता है कि भारतीय संविधान ने हर व्यक्ति के लिए कानून और जो न्याय है वो समान रूप से रखा है। प्यारे बच्चों, इस अध्याय से संबंधित कुछ प्रश्न उत्तर करते हैं। सबसे पहला प्रश्न है, आरोपी किसे कहा जाता है? इस अध्याय के संदर्भ में ऐसे व्यक्ति को आरोपी कहा गया है जिस पर अदालत में किसी अपराध के लिए मुकदमा चल रहा होता है। अगला प्रश्न, एफ आई आर का क्या अर्थ है? एफ आई आर यानी प्रथम सूचना रिपोर्ट किसी अपराध के घटित होने के बारे में पुलिस के पास दर्ज करवाई गई प्रथम सूचना है। अगला प्रश्न, पुलिस के कोई दो कार्य लिखें। प्रिय बच्चों, सबसे पहला कार्य है अपराधियों को गिरफ्तार करना। दूसरा, अपराध से संबंधित सबूत एकत्र करना। अगला प्रश्न, संज्ञेय अपराध किन्हें कहते हैं? उन अपराधों को संज्ञेय अपराध कहा जाता है जिनके लिए पुलिस किसी व्यक्ति को अदालत की अनुमति के बिना भी गिरफ्तार कर सकती है। अगला प्रश्न, अनुच्छेद उनतालीस ए में क्या प्रावधान दिया गया है? प्रिय बच्चों, संविधान के अनुच्छेद उनतालीस ए में ऐसे नागरिकों को वकील मुहैया कराने की ज़िम्मेदारी राज्य को सौंपी गई है जो गरीब या अन्य किसी वजह से वकील नहीं रख सकते। एक और आसान सा प्रश्न, इकबालिया बयान क्या होता है? इसका उत्तर होगा, किसी व्यक्ति के द्वारा पुलिस के सामने अपना अपराध कबूल करने के लिए जो बयान दिया जाता है, उसे इकबालिया बयान कहते हैं। एक और प्रश्न, अभियोजन पक्ष किसे कहा जाता है? जिस पक्ष की ओर से मुकदमा दर्ज कराया जाता है, उस पक्ष को अभियोजन पक्ष कहते हैं। प्रिय बच्चों, अगला प्रश्न है, गवाह कौन होता है? जब किसी व्यक्ति को अदालत में बयान देने के लिए बुलाया जाता है कि उसने मामले के संबंध में क्या देखा है, क्या सुना है अथवा क्या जाना है, उसे गवाह कहते हैं। तो प्यारे बच्चों, देखा आपने कि किस तरह से हमारे समाज में किसी वारदात के हो जाने के बाद किस तरीके से न्यायिक प्रक्रिया चलती है। आपने ये भी देखा कि इस प्रक्रिया में विभिन्न लोगों की क्या भूमिका होती है, पुलिस की क्या भूमिका होती है ये आपने देखा, वकील अपनी भूमिका कैसे निभाते हैं ये भी आपने देखा, और अंततः न्यायाधीश इस प्रक्रिया में अपनी भूमिका कैसे निभाते हैं ये भी आपने देखा। प्रिय बच्चों, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सभी को यह प्रणाली अच्छे से समझ में आ गई होगी। धन्यवाद।